बन्दे मात्रम, हेलो स्टुडेंट, हाव आर यू, एवरिवन फाइब, गूड, तुडे इस सब्जेक्ट ओफ हिंदी, आज हम हिंदी में रिविजन करेंगे, तो इसमें क्या लिखना है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजे, रिक्त स्थान, यानि की मिसिंग लेटर, इसमे से हमें स्वर करना है पहले, तो यहां क्या दिया है, असे अनार, इसके बाद क्या आता है, क्या, वेरि गूड, आसे आम, तो पहले हमें असे अनार बना देना है, इसके बाद हमें दुस्तरी स्टेंडिंग लाइन बनानी है, और छोटी सी स्लिपिंग लाइन, आसे आम, इसके बाद क्या दिया है चोटी इसे इमली तो हमें यहाँ लिखना है चोटी इसे इमली चोटी सी standing line और cow बनानी है और नियर जैसे पुछड़ी नीकालने की है और clipping line बनानी है इसके बाद क्या दिया है बड़ी इसे इंक छोटे उसे उल्लू तो हमें यहाँ छोटे उसे उल्लू लिखना है ओके चलो इसके बाद बड़े उसे उन और इसके बाद क्या आता है रीशे रीशी हमें स्लेटिंग लाइब स्लेटिंग लाइब इसके बाद ओसे उकली इसमें हमें पहले हाब सर्कल स्लेटिंग लाइब और स्लेटिंग लाइब उपर ओसे उकली इसके बाद ओ से अउरत पहले हमें ओ से ओखली बना देना है इसके बाद दुसरा स्लेंटिंग लाइन बनाने की तो क्या बन चाएगा ओ से ओखली और नीचे क्या है अम से अंगूर इसके बाद क्या आता है ओह से खाली तो पहले हमें ओ बना देना है इसके बाद यहाँ दोड डोड बनाना है तो क्या बन गया अहां से खाली चलो अब नेचे क्या दिया है वियन जन दिये है इसको भी हमें लिखना है ओके तो पहला क्या दिया है कोसे कमर इसके बाद क्या आएगा खोसे खरगोश तो हमें पहले बनाना है इसके बाद आप सरकल, स्टेंडिंग लाइन, स्लिपिंग लाइन खोसे खरगोश इसके बाद गह से गमला दिया है इसके बाद आएगा गह से खर चलो इसके बाद अंग दिया है अंग से खाली जो अंग हमें संधी में जो प्रन्नाम्स लेशन होता है, इसमें यूज होता है तो अंग से बात क्या आएगा? चो से चर्खा छोटी से स्लिपिंग लाइन हाप सरकॉर, स्टेंडिंग लाइन स्लिपिंग लाइन चो से चर्खा चो से छट्री इसके बाद ज़ से जम्रूख इसके बाद ज़ से जंडा दिया है और आई दिया है और इसके बाद आई के बाद क्या आएगा? क्या? ट से टेमाटर इसके बाद ठ से ठठेरा दिया है तो इसके बाद क्या आएगा? ट से डम्रूख वेरी गूड चलो डस से डमरू के बाद क्या आएगा डस से टोल वेरी गूड चलो आज के लिए इतना है बाई बंदे मात्रों